हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Xmarty Knowledge पे। आज की इस video हम लोग बात करेंगे Bihar Board 10th के हिंदी गोधूलि भाग 2 के Chapter 3 के सारे यथासंभव objective के बारे में। इससे प्रीवियस video में हमने Chapter 1 और Chapter 2 के सारे objective को देख लिया था। जैसा कि आपको पता है, Bihar Board के सिलेबस के अनुसार आपके सारे सब्जेक्ट में 50% objective है, इसलिए आपको सारे सब्जेक्ट में अच्छे मार्क लाने के लिए आपका मैक्सिमम objective सही होना जरूरी है। तो इस video में आपको Chapter 3 के, जिसका नाम है भारत से हम क्या सीखें, इस चैप्टर के सारे objective को आपको इसमें बताऊंगा और सारे objective का आपको आंसर भी बताऊंगा। तो video को लास्ट तक जरूर देखें, आप video को स्किप बिल्कुल भी ना करें। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। Video स्टार्ट करने से पहले दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हो तो चैनल को subscribe करके बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि Bihar Board से जुड़ी हर एक अपडेट आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि चैप्टर का नाम यहाँ पे देख रहे हैं, भारत से हम क्या सीखें, ठीक है। तो चलिए सबसे पहला objective हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहला objective हमारा, मैक्स मूलर को वेदांतियों का वेदांती किसने कहा? गांधी जी ने, स्वामी विवेकानंद ने, अंबेडकर ने या फिर गुणाकर मूले ने? तो इसका आंसर हो जाएगा बी नंबर, स्वामी विवेकानंद। चलिए हम लोग अगला objective देखते हैं। नेक्स्ट objective है, दारिस नामक सोने के सिक्के से भरा घड़ा किसे मिला था? हेकल को, हरकस को, वारेन हेस्टिंग्स को या फिर विलियम जोन्स को? तो वो मिला था वारेन हेस्टिंग्स को, यानी इसका आंसर हो जाएगा सी नंबर, ठीक है। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट objective देखते हैं। नेक्स्ट है, मेघदूत नामक पुस्तक का अनुवाद मैक्स मूलर ने किस भाषा में किया? ग्रीक भाषा में, लैटिन भाषा में, हिंदी भाषा में या फिर जर्मन भाषा में? तो मेघदूत जो पुस्तक थी उनका अनुवाद मैक्स मूलर ने किया था जर्मन भाषा में, तो इसका आंसर हो जाएगा डी नंबर, जर्मन भाषा। चलिए हम लोग नेक्स्ट objective देखते हैं। नेक्स्ट objective है, संस्कृत भाषा और यूरोपियन भाषा का तुलनात्मक व्याख्यान किसने दिया? मैक्स मूलर ने, गुणाकर मूले ने, नलिन विरोचन शर्मा ने या फिर अमरकांत ने? तो संस्कृत भाषा और यूरोपियन भाषा का जो तुलनात्मक व्याख्यान किए थे वो किए थे मैक्स मूलर ने। तो इसका आंसर हो जाएगा ए नंबर, मैक्स मूलर। चलिए हम लोग आगे देखते हैं। नेक्स्ट objective है, कठ और केन उपनिषद का अनुवाद मैक्स मूलर ने किस भाषा में किया? ग्रीक भाषा में, जर्मन में, हिंदी में या फिर लैटिन भाषा में? तो वो किए थे जर्मन भाषा में। तो इसका आंसर हो जाएगा बी नंबर, जर्मन में, ठीक है। चलिए हम लोग अगला objective देख लेते हैं। नेक्स्ट objective है, लिपजिंग विश्वविद्यालय में मैक्स मूलर ने किस भाषा का अध्ययन किया? हिंदी का, जर्मन का, संस्कृत का या फिर उर्दू का? तो वे किए थे संस्कृत भाषा का। तो लिपजिंग विश्वविद्यालय में किसका किए थे? संस्कृत भाषा का। तो इसका आंसर हो जाएगा सी नंबर, संस्कृत भाषा। चलिए हम लोग आगे और देखते हैं।
नेक्स्ट है, मैक्स मूलर की मृत्यु कब हुई थी? 16 अक्टूबर उन्नीस सौ एक ईस्वी में, 20 अक्टूबर उन्नीस सौ एक ईस्वी में, 24 अक्टूबर उन्नीस सौ ईस्वी में और 28 अक्टूबर उन्नीस सौ ईस्वी में। जैसा कि मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में भी बताया था कि जो भी ईस्वी वाले question होते हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, तो ईस्वी वाले question को आप लोग ज़रूर याद रखें। तो मैक्स मूलर की मृत्यु हुई थी 28 अक्टूबर उन्नीस सौ ईस्वी में, तो इसका आंसर हो जाएगा डी नंबर 28 अक्टूबर उन्नीस सौ ईस्वी। चलिए हम लोग नेक्स्ट objective देखते हैं। नेक्स्ट objective है, पारसियों के धर्म का क्या नाम है? बौद्ध धर्म, जैन धर्म, वैदिक धर्म या फिर जरथुस्त्र। तो इसका आंसर हो जाएगा डी नंबर जरथुस्त्र। चलिए हम लोग नेक्स्ट objective देखते हैं। जनरल कनिंघम का संबंध किससे है? वनस्पति विज्ञान से, भूविज्ञान से, पुरातत्व से या फिर मनोविज्ञान से? तो जनरल कनिंघम का संबंध था पुरातत्व से, तो इसका आंसर हो जाएगा सी नंबर पुरातत्व से। ठीक है, चलिए हम लोग नेक्स्ट objective देखते हैं। नेक्स्ट है, एक सौ बहत्तर दारिक नामक सोने के सिक्का का घड़ा कहाँ मिला था? दिल्ली में, गांधीनगर में, वाराणसी में या फिर श्रीनगर में? जैसा कि आप कहानी पढ़े होंगे तो आपको पता ही होगा, तो वो जो मिला था घड़ा वो मिला था वाराणसी में, तो इसका आंसर हो जाएगा सी नंबर वाराणसी। चलिए हम लोग नेक्स्ट objective देखते हैं। नेक्स्ट objective है, महारानी विक्टोरिया ने नाइट की उपाधि प्रदान की, किसे की थी? मैक्स मूलर को, अमरकांत को, बिरजू महाराज को या फिर अशोक वाजपेयी को? तो महारानी विक्टोरिया ने नाइट की उपाधि मैक्स मूलर को प्रदान किया था, तो इसका आंसर हो जाएगा ए नंबर मैक्स मूलर को। चलिए हम लोग नेक्स्ट objective देख लेते हैं। नेक्स्ट है, नालंदा विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित है? बिहार में, उत्तर प्रदेश में, मध्य प्रदेश में या फिर गुजरात में? तो ये objective तो मैक्सिमम स्टूडेंट को पता ही होगा। नालंदा विश्वविद्यालय कहाँ है? हमारे बिहार में स्थित है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए नंबर। चलिए हम लोग नेक्स्ट objective देख लेते हैं। नेक्स्ट है, नृवंश विद्या का संबंध किससे है? वनस्पति विज्ञान से, प्राणी विज्ञान से, मानव विज्ञान से या फिर अंतरिक्ष विज्ञान से? तो नृवंश विद्या जो है मानव विज्ञान से संबंध रखता है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी नंबर मानव विज्ञान से। ठीक है, चलिए हम लोग नेक्स्ट objective देख लेते हैं। नेक्स्ट objective देखने से पहले दोस्तों, अगर अभी तक आप इस video को like नहीं किए हैं तो एक like जरूर करें। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट objective देख लेते हैं। नेक्स्ट है, दारिस क्या है? चांदी का प्राचीन कालीन सिक्का, सोने की प्राचीन कालीन सिक्का या फिर एक देवता या फिर एक धार्मिक ग्रंथ। तो दारिस क्या था? सोने की प्राचीन सिक्का था, तो इसका हो जाएगा बी नंबर सोने की प्राचीन कालीन सिक्का। चलिए हम लोग नेक्स्ट objective देख लेते हैं।
नेक्स्ट है मैक्स मूलर का जन्म कब हुआ था, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था, ईस्वी वाले जो भी question होते हैं सारे इंपॉर्टेंट होते हैं। पहला ऑप्शन है 6 सितंबर अठारह सौ तेईस ईस्वी, 6 अक्टूबर अठारह सौ तेईस ईस्वी, 6 नवंबर अठारह सौ तेईस ईस्वी या फिर 6 दिसंबर अठारह सौ तेईस ईस्वी। मैक्स मूलर का जन्म हुआ था 6 दिसंबर अठारह सौ तेईस ईस्वी में। इसका आंसर हो जाएगा डी नंबर। चलिए हम लोग नेक्स्ट objective देखते हैं। नेक्स्ट है प्लेटो का संबंध किस देश से है? इटली से, स्पेन से, भारत से या फिर यूनान से? तो प्लेटो का संबंध है यूनान से, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट objective है। चलिए आगे देख लेते हैं हम लोग। नेक्स्ट है भारत से हम क्या सीखे कि रचनाकार कौन है, यानी इनके जो लेखक हैं भारत से हम क्या सीखे वे कौन है? विवेकानंद, मैक्स मूलर, रविंद्रनाथ ठाकुर या फिर दयानंद सरस्वती। तो भारत से हम क्या सीखे के रचनाकार है मैक्स मूलर, यानी कि बी नंबर। चलिए हम लोग नेक्स्ट objective देख लेते हैं। नेक्स्ट है शाहनामा का रचनाकाल कौन है, यानी कौन सी सदी में उसे लिखा गया था? सातवीं आठवीं सदी, दसवीं ग्यारहवीं सदी, चौथी पाँचवीं सदी या फिर पाँचवीं छठी सदी। तो शाहनामा का रचना काल है दसवीं और ग्यारहवीं सदी। तो इसका आंसर हो जाएगा बी नंबर, दसवीं ग्यारहवीं सदी। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट objective देख लेते हैं। नेक्स्ट है संस्कृत का अग्नि शब्द लैटिन में किस रूप में मिलता है? एग्निस में, अग्निस में, इग्निस में या फिर ओग्निस में। तो इसका आंसर हो जाएगा अग्नि शब्द जो है वो लैटिन रूप मिलता है इग्निस से। तो इसका आंसर हो जाएगा सी नंबर, इग्निस। ठीक है, चलिए हम लोग नेक्स्ट objective देख लेते हैं। नेक्स्ट है हरकस थे, यानी हरकस कौन थे? वनस्पति वैज्ञानिक, भूगर्भ शास्त्री, प्राणी वैज्ञानिक या फिर पुरातत्वविद। तो हरकस जो थे वे थे वनस्पति वैज्ञानिक। तो इसका आंसर हो जाएगा ए नंबर, वनस्पति वैज्ञानिक। चलिए हम लोग नेक्स्ट objective देख लेते हैं। नेक्स्ट है सर विलियम जोन ने भारत की यात्रा कब की थी? उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में, सत्तर सौ पचास ईस्वी में, सत्तर सौ नब्बे ईस्वी में या फिर सत्रह सौ तिरासी ईस्वी में। तो सर विलियम जोन जो थे वे भारत की यात्रा किए थे सत्रह सौ तिरासी ईस्वी में। तो इसका आंसर हो जाएगा डी नंबर, सत्रह सौ तिरासी ईस्वी। चलिए हम लोग नेक्स्ट objective देख लेते हैं। अगला objective है मुंडा किस देश की जाति है? मंगोल, चीन, मुल्तान या फिर भारत। तो मुंडा कहाँ की है? भारत की, जो कि अधिकतर चलता है झारखंड में। तो ये हो जाएगा भारत। ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा डी नंबर। चलिए हम लोग आगे देखते हैं। भारत से हम क्या सीखे पाठ में नए सिकंदर विशेषण किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? भारत के वीरों के लिए, यूरोप के वीरों के लिए या फिर युवा अंग्रेज अधिकारियों के लिए या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा युवा अंग्रेज अधिकारियों के लिए, यानी कि सी नंबर।
चलिए हम लोग नेक्स्ट objective देख लेते हैं। भारत कहाँ बसता है? दिल्ली के पास, मुंबई में, शहरों में या फिर गांव में? तो भारत बसता है गांव में। तो इसका आंसर हो जाएगा डी नंबर। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए आगे देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट है मैक्स मूलर का जन्म कहाँ हुआ? Ratna Park Nepal, Dessau Germany, Washington America या फिर दिल्ली भारत। तो मैक्स मूलर जो थे वो जर्मनी के थे। तो इसका आंसर हो जाएगा डेसाउ जर्मनी, यानी कि बी नंबर। चलिए हम लोग नेक्स्ट objective देख लेते हैं। नेक्स्ट है वारेन हेस्टिंग्स था, तो कौन थे वे? भारत का गवर्नर जनरल या फिर फारस का राजा या फिर महान दार्शनिक या फिर प्रसिद्ध समाज सुधारक। तो वारेन हेस्टिंग्स जो थे वे भारत का गवर्नर जनरल थे। तो इसका आंसर हो जाएगा ए नंबर। चलिए हम लोग नेक्स्ट objective देख लेते हैं। नेक्स्ट है मैक्स मूलर के पिता का क्या नाम था? Wilhelm Muller, Hastings Muller, Johnson Muller या फिर पीटर मूलर। तो मैक्स मूलर के पिता का नाम था विल्हेलम मूलर, यानी कि ए नंबर। चलिए हम लोग नेक्स्ट objective देख लेते हैं। नेक्स्ट objective है प्रतन मानव का अर्थ है लघु मानव, महामानव, प्राचीन मानव या फिर निर्धन मानव। तो इसका आंसर हो जाएगा प्राचीन मानव। इसको आप लोग ऐसे भी याद कर सकते हैं, परोसंयुक्त आगे में लगा हुआ है, प्राचीन में भी परोसंयुक्त लगा हुआ है, तो प्रतन मानव का क्या हो जाएगा? प्राचीन मानव। ठीक है, इससे आप ट्रिक समझ सकते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा सी नंबर। चलिए हम लोग नेक्स्ट objective देखते हैं। नेक्स्ट है किसी वाराणसी के पास सोने के सिक्कों से भरा एक घड़ा मिला, तो किन्हें मिला था? वारेन हेस्टिंग्स को, विल्हेलम मूलर को या फिर फ्रेडरिक मैक्स मूलर को या फिर इनमें से कोई नहीं। तो वारेन हेस्टिंग्स को मिला था ना, तो इसका आंसर हो जाएगा ए नंबर वारेन हेस्टिंग्स। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट objective देख लेते हैं। नेक्स्ट और लास्ट objective हमारा, किसके अध्ययन क्षेत्र में भारत के कारण नवजीवन का संचार हो चुका था? तो इसका आंसर हो जाएगा नीति कथा। ठीक है, नीति कथा के कारण भारत में क्या हुआ था? नवजीवन का संचार हो चुका था। तो इसका आंसर हो जाएगा नीति कथा। तो आई होप आज की वीडियो आपको पसंद आई हो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं एक न्यू वीडियो में। धन्यवाद।